आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ दोस्तों, justice delayed narendra dabholkar murder case की आज बात करेंगे हम। सात साल पहले इनको मार दिया गया था, 2013 में, अगस्त 2013 में इसी महीने इनको मार दिया गया था। और सात साल पहले मर्डर हुआ था। चार गोलियां दागी गई थी, तो इनके माथे पे लगी, चेस्ट पे लगी और इनकी मौत हो गई थी। अभी तक ट्रायल शुरू ही नहीं हुआ है। ये केस बड़ा ही कॉम्प्लिकेटेड होता जा रहा है। पहले पुलिस इन्वेस्टिगेट कर रही थी, बाद में पुलिस के मिलने का शक हुआ, उसके बाद फिर एनआईए को दिया, एटीएस के पास गया और अल्टीमेटली सीबीआई अभी जिसकी जांच कर रही है। लेकिन वही है ना, जस्टिस डिलेड। तो हम इस मर्डर केस की बात करेंगे, क्यों मारा गया था इनको, ये देखेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं दोस्तों, इकतीस अगस्त तक अब ये अवेलेबल है, आप इनको अवेल कर सकते हैं। ट्विटर पे ये मेरी आईडी है, साथ ही साथ फेसबुक पेज भी है, तो वहां पे आप सवाल पूछ सकते हैं। सात साल पहले मारा गया था नरेंद्र अच्युत दाभोलकर को। अब आपको पता ही है कि इससे पहले कम्युनिस्ट लीडर गोविंद पंसारे को भी मारा गया था। कन्नड़ स्कॉलर एम एम कालबुर्गी अगस्त 2015, फरवरी 2015 में भी मारा गया था। और इनको, हालांकि narendra dabholkar को 2013 में मारा गया था, और फिर बैंगलोर में जो जर्नलिस्ट थी गौरी लंकेश, इनको भी मारा गया था। तो देश में फिर हुई थी कि फ्रीडम ऑफ स्पीच क्या है, हम, अरे आई एम रियली सॉरी, ये फ्रीडम ऑफ स्पीच ही होगा, ठीक है। यहाँ पे ये वर्ड एक्चुअली मैं शायद मिटा दिया होगा, मिट गया होगा। तो फ्रीडम ऑफ स्पीच है कि नहीं, ये देश में सवाल उठे थे। अब इससे पहले हम पूरे केस पे आए, मेरा टेलीग्राम चैनल है और यही टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिएगा। साढ़े नौ हजार अभी अभी सब्सक्राइबर है। मेरे फेक चैनल पे भी इतना ही सब्सक्राइबर, ध्यान से ज्वाइन करिए क्योंकि मुझे पता नहीं मेरे फेक चैनल पे क्या डाला जा रहा है। तो पहले तो हम narendra dabholkar की बात कर लेते हैं। कौन है ये, क्यों इनसे लोग इतना नाराज थे, जो कट्टरपंथी थे इनसे क्यों इतना नाराज थे, वो देखते हैं। narendra dabholkar का जन्म एक नवंबर 1945 में हुआ था। 1945 में narendra dabholkar का जन्म हुआ था। अच्युत दाभोलकर और ताराबाई किया। दस भाई बहन थे इनके, यंगेस्ट हैं ये। narendra dabholkar यंगेस्ट थे। अपनी स्कूलिंग इन्होंने सतारा से पूरी की, वेलिंगडन कॉलेज सांगली से पूरी की, और उसके बाद एमबीबीएस मिराज से, सरकारी मेडिकल कॉलेज जो मिराज में है वहां से इन्होंने एमबीबीएस किया। डॉक्टर थे ये, ये डॉक्टर थे, सोशल एक्टिविस्ट थे, राइटर थे, रैशनलिस्ट थे, बहुत कुछ थे, मल्टी टैलेंटेड और बहुत अच्छे कबड्डी प्लेयर थे। आपको बता दूं कि इन्होंने नेशनली काफी कबड्डी में कबड्डी जो कंपटीशन होते हैं उसमें भाग लिया है, ठीक है, तो काफी जबरदस्त। उसके बाद दोस्तों क्या है कि ये खेल में भी बहुत ज्यादा, मैंने बताया ना कि शिवाजी यूनिवर्सिटी कबड्डी टीम के कैप्टन थे और भारत का जो बांग्लादेश से मैच था कबड्डी टूर्नामेंट में इन्होंने रिप्रेजेंट किया था और उस समय अपनी टीम को जिता के लेके आए थे। इनकी शादी हुई शैला से, दो बच्चे हैं इनके, हामिद और मुक्ता दाभोलकर। हामिद दलवई जो बहुत बड़े सोशल रिफॉर्मर थे, इनके बेटे का नाम उन्हीं पे ही रखा गया है। अब दोस्तों 12 साल इन्होंने डॉक्टरी की, लोगों की सेवा की और 1980s में ये सोशल एक्टिविस्ट हो गए, सोशल वर्कर हो गए और उसके बाद इन्होंने मूवमेंट चलाया सोशल जस्टिस के लिए। पहला मूवमेंट था एक गांव एक पनौथा, पनौथा को कुआं कहते हैं। अब आपको पता ही है गांव में उस समय बहुत ज्यादा डिस्क्रिमिनेशन होता था, भारत आजाद हो गया था, लेकिन कुछ हमारे ट्रेडिशंस ऐसे थे जिनसे हम आजाद नहीं हो पाए थे और हमारा संविधान जो है इन ट्रेडिशंस की इजाजत नहीं देता है। डिस्क्रिमिनेशन हम नहीं कर सकते ना, राइट अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन ये फंडामेंटल राइट है हमारा, ठीक है। तो हमारा संविधान इनकी इजाजत नहीं देता, लेकिन उसके बावजूद आप देखेंगे गांव में ये सारी चीजें आज भी होती हैं। अगर एक कुआं है तो उसमें जो अपर कास्ट के लोग हैं, भैया आज भी लोअर कास्ट के लोगों को जाने नहीं देते। नाइनटीन एटीज में ये हुआ, 1980 में हुआ। तब इन्होंने जब ये देखा, इनका जो मन था वो बहुत ज्यादा विचलित हुआ और इन्होंने बाकायदा एक मूवमेंट चला दिया। और उसके बाद इरेडिकेशन ऑफ सुपरस्टिशन के लिए, अंधविश्वास को खत्म करने के लिए ये काम करने लगे, ठीक है। अखिल भारतीय अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति ABANS 1989, मतलब 1980s में इन्होंने ज्वाइन की और 1989 में इन्होंने महाराष्ट्र अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति बना ली। 1989 से लेकर अभी तक ये समिति एक्टिव है। लगातार ये सुपरस्टिशंस यानी कि जो अंधविश्वास होता है ना, जो तांत्रिक होते हैं, जो ये बोलते थे कि यहां पे देश में जो भगवान अपने आप को कहते हैं ना, भगवान बोलते हैं कि हमसे बड़ा भगवान कोई नहीं है, और जो जादू परफॉर्म करते हैं, मिरेकल्स, तांत्रिक हो गए, लोगों को जो बेवकूफ बनाते हैं, मेरी लड़ाई उनके खिलाफ है। फाउंडिंग मेंबर थे परिवर्तन के, जो कि एक सोशल एक्शन था, सतारा डिस्ट्रिक्ट में ही लोकेटेड था। मार्जिनलाइज्ड मेंबर्स यानी कि जो लोअर कास्ट के लोग थे, उनको डिग्निटी से रहने का पूरा अधिकार है, प्रॉस्पेरिटी से रहने का पूरा अधिकार है, उसके लिए इन्होंने मूवमेंट चलाया था। एडिटर थे ये मराठा वीकली साधना, बहुत ही जबरदस्त जो मैगजीन आती है, एम्पावर्ड करती है, उसके एडिटर थे ये। 1990 से लेकर 2010 तक दाभोलकर जो है दलित्स का जो पूरा मूवमेंट था, उनको राइट्स देने चाहिए, उनके लिए भी एक्टिव, मतलब उनके लिए भी काम कर रहे थे। इंडिया का जो कास्ट सिस्टम है उसके अगेंस्ट लड़ रहे थे कि ये जो कास्ट रिलेटेड वायलेंस है ये बंद होनी चाहिए।
तीन हज़ार पब्लिक मीटिंग इन्होंने अटेंड की थी। और हम ये देखते हैं कि इनका जो मेन काम था वो अंधविश्वास के खिलाफ था, ठीक है। अब इस समय इनको काफी धमकियाँ भी मिलती थी, बहुत धमकियाँ भी मिलती थी कि बेटा जो तुम कर रहे हो ना, इसका अंजाम भुगतने के लिए तैयार रहना है, बंद कर दो। लगातार इन्होंने मूवमेंट चलाया। एम ए एन एस जो इनकी संस्था थी जो सुपरस्टिशन के लिए काम करती थी, उसमें उसका रिजल्ट ये हुआ कि अल्टीमेटली महाराष्ट्र सरकार ने anti superstition and black magic ordinance act इनके मौत के दो हफ्ते बाद पारित किया। क्या आप विश्वास कर सकते हैं ये इस ऑर्डिनेंस को, मतलब चार हफ्ते बाद इस ऑर्डिनेंस को, मतलब इस एक्ट को, इस कानून को पारित होते हुए देख नहीं पाई। इससे पहले इनको मार दिया गया। बीस अगस्त दो हज़ार तेरह को इनको मार दिया गया था। अब दोस्तों इतना कुछ कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है बहुत लोगों को ये रास नहीं आएगा। तो बीस अगस्त को मॉर्निंग वॉक के लिए निकले थे ये, और ऐसा था कि मॉर्निंग वॉक के लिए जा ही रहे थे, सुबह सात बज के बीस मिनट का टाइम था और अनआइडेंटिफाइड मैन आए ओंकारेश्वर टेम्पल के, ओंकारेश्वर मंदिर के ठीक बाहर अनआइडेंटिफाइड गनमैन जिन्होंने मास्क पहना हुआ था, सुबह सात बज के बीस मिनट पे आए और इनको गोली मार दी। चार राउंड्स फायर किए गए पॉइंट ब्लैंक रेंज पे, मोटरसाइकिल पार्कड की इन्होंने और भाग गए। समझ रहे हैं? दो बुलेट जो थी वो दाभोलकर के सर पे लगी और चेस्ट पे लगी, वहीं पे ही इनकी ऑन द स्पॉट मृत्यु हो गई। अब जब दाभोलकर की मृत्यु हुई, सोशल एक्टिविस्ट थे तो पूरे देश में बहुत गुस्सा हुआ दो हज़ार तेरह में, और महाराष्ट्र सरकार ने भी इस पे बोला था, जो उस समय चीफ, महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर थे पृथ्वीराज चव्हाण, उन्होंने तो दस लाख का इनाम घोषित कर दिया था कि जो भी इनके मर्डरर्स को पकड़ के लेके आएगा दस लाख रुपए दूंगा। बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज ने, इनफैक्ट यहां पे जो राइट विंग पॉलिटिकल पार्टीज हैं उन्होंने भी इसको कंडेम किया था, ठीक है। तो बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज ने भी इस मर्डर को बिल्कुल बोला था कि ऐसा नहीं होना चाहिए, ये बिल्कुल गलत है, ये भारत के खिलाफ है। पॉलिटिकल पार्टीज ने स्ट्राइक की, पुणे में इक्कीस अगस्त को बाकायदा स्ट्राइक हुई, ठीक है। अब दोस्तों बीस अगस्त दो हज़ार तेरह को ही पुलिस ने अपनी इन्वेस्टिगेशन शुरू की। ये तो हमने एक शॉर्ट बायोग्राफी देख ली narendra dabholkar को लेके। अब हम देखते हैं कि इनकी इन्वेस्टिगेशन कैसे चली। उस समय sixty seven, he was sixty seven years old two thousand thirteen में। तो हम ये देख रहे हैं कि आ, इनकी इन्वेस्टिगेशन चली, इन्वेस्टिगेशन हुई, पहले पुलिस ने इनकी इन्वेस्टिगेशन की। पुलिस ने फर्स्ट अरेस्ट किया किसको, कौन? मनीष नागोरी, जो कि एक फायर आर्म्स पेडलर था, और इसके साथ ही विलास खंडेलवाल को जनवरी दो हज़ार चौदह में पहला अरेस्ट हुआ। आप समझे क्या हुआ? यहां पे सबसे पहले तेरह अगस्त को इनको मारा गया, उसके बाद चार हफ्ते बाद ये जिस चीज के लिए लड़ाई लड़ रहे थे, अंधविश्वास, उसके खिलाफ महाराष्ट्र सरकार ने एक्ट पारित किया और जनवरी दो हज़ार चौदह में पुलिस जो है वो पहला अरेस्ट करती है। लेकिन पुलिस का जिस तरीके से बर्ताव था, इस पर सवाल उठाए जा रहे थे और ऐसा भी बोला जा रहा था कि पुलिस कहीं ना कहीं, पुलिस बहुत जो जांच है वो निष्पक्षता से नहीं कर रही है, ठीक है।
अब दोस्तों ऐसा है, 2013 में ही नागोरी और खंडेलवाल के इनकी जो हिस्ट्री है ना, कई बार जेल जा चुके हैं ये। फायर फायर आर्म्स डीलर है ना, बंदूकों को बेचते हैं, आर्म्स को, आर्म्स और एम्यूनिशंस को बेचते हैं, तो जाहिर सी बात है इनका ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा नहीं होगा। तो ऑलरेडी इनके ऊपर केस दर्ज थे और जब एटीएस एंटी टेररिज्म स्क्वाड ने इसकी जांच पड़ताल की तो 40 अवैध फायर आर्म्स बरामद हुए। ठीक है, तो ये तो पहले ही जेल में थे, मतलब इनके ऊपर पहले ही काफी मुकदमे चल रहे थे। अब दोस्तों हम देख रहे हैं, देखिए यहां पे ना बहुत अजीब और गरीब ट्विस्ट एंड टर्न्स है इस केस में। पहले तो महाराष्ट्र पुलिस ने पूरा इस पे इन्वेस्टिगेशन किया, जो पुणे में थे पुलिस ने इसको इन्वेस्टिगेट किया, नागोली और खंडेल नागोरी और खंडेलवाल को और दो अदर्स को, मतलब टोटल चार लोगों को अरेस्ट किया। अब पहले ये अरेस्ट 2012, 2012 में जो सिक्योरिटी गार्ड का मर्डर था उसके लिए इन चारों को अरेस्ट किया गया था। लोगों को लगा कि यहां पे दाभोलकर के लिए अरेस्ट किया गया, लेकिन एक कुछ पिछला केस था 2012 का, उसके लिए अरेस्ट किया गया, लेकिन बाद में इन दोनों को दाभोलकर केस में इस मर्डर के लिए भी चार्ज किया गया। तो यहां से ही कुछ डाउट होना शुरू हो गया था कि ये कहीं ऐसा तो नहीं कि पुलिस इनको फंसा रही है। अब यहां पे इन दोनों ने बोला, जब इनको कोर्ट में पेश किया गया इक्कीस जनवरी 2014 में, इन्होंने बोला एटीएस चीफ जो राकेश मारिया बहुत फेमस थे, 25 लाख रुपए ऑफर किए थे हमको ताकि हम इस मर्डर केस को कन्फेस कर लें। बाद में लेटर हियरिंग जब हुई तब ये दोनों अपने बयान से मुकर गए। आप समझ रहे क्या हो रहा है यहां पे? ये डाउट हो रहा है कि इन दोनों को फंसाया जा रहा है, इनको बलि का बकरा बनाया जा रहा है, पुलिस बलि का बकरा बना रही है। तो नागोरी और खंडेलवाल को इन्होंने ऐसा बोला कोर्ट में कि 25 लाख रुपए राकेश मारिया ने ऑफर किए थे कि आप इस मर्डर केस को कन्फेस कर लो। बाद में जब हियरिंग्स हुई तब इन्होंने बोला, नागोरी और खंडेलवाल अपने बयान से पलट गए और बोले कि ये तो इमोशनल आउटबर्स्ट था, मैंने जो राकेश मारिया के खिलाफ बोला वो गलत है। और उसके कुछ ही महीने बाद दोनों को बेल पे रिलीज कर दिया गया और दोबारा इनको कभी भी चार्जशीट नहीं किया गया। समझ गए? अब कहानी आगे बढ़ती है। अब 2014 में दाभोलकर ने पहले एनआईए को यह केस दिया गया और उसके बाद फिर सीबीआई ने यह पूरे केस को अपने पास लिया। बॉम्बे हाईकोर्ट ने बोला, बॉम्बे हाईकोर्ट का ऑर्डर था कि अब जो है सीबीआई इसको देखेगी। डॉक्टर वीरेंद्र सिंह तावड़े जो कि मेंबर थे सनातन संस्था, उनको अरेस्ट किया यहां पे सीबीआई ने। और सीबीआई ने यह बोला कि तावड़े जो हैं वो इस साजिश के मास्टरमाइंड है। सीबीआई ने बोला कि तावड़े जो हैं he is one of the masterminds of the conspiracy. और दाभोलकर और इनके बीच में सनातन संस्था के बीच में दोनों में जंग चल चल रही थी। कैसे जंग चल रही थी? देखिए, एक तरफ है एमएएनएस और एक तरफ है आपकी सनातन संस्था। ठीक है, अब एमएएनएस क्या कर रही है? एमएएनएस यहां पे सुपरस्टिशंस, अंधविश्वास से लड़ रही है। ठीक है, यहां पे बोल रही है कि ये जो ऐसे बेवकूफ बनाया जाता धर्म के नाम पे, ये सही नहीं है, लोगों को जागरूक कर रही है।
यहां पे सनातन संस्था क्या कह रही है? सनातन संस्था ये कह रही है कि आप हमारे ऊपर अटैक कर रहे हैं, हमारी सनातन संस्था पे अटैक कर रहे हैं। तो इसीलिए एमएनएस को और बहुत शिवसेना और बीजेपी भी यहां पे मतलब बहुत ज्यादा इनके फेवर में नहीं थी दाभोलकर के। तो लगातार दाभोलकर को धमकी मिल रही थी कि आप इसको वापस ले लो, इस मूवमेंट को पूरा वापस ले लो, वरना इसका अंजाम जो है वो सही नहीं होगा। और सीबीआई ने बाद में बोला जो तावड़े हैं, he is one of the masterminds of conspiracy. अब 2016 में सीबीआई ने चार्जशीट दा-, दाखिल की, किसके खिलाफ? तावड़े के खिलाफ। तावड़े के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की और जो इनकी सनातन संस्था है उनका अता ही पता नहीं, यानी कि दाल में कुछ काला है, तभी तो सनातन संस्था कहां गई किधर गई पता ही नहीं। तो सीबीआई ने 2016 में चार्जशीट दाखिल की तावड़े के खिलाफ। और कौन मेंबर्स थे? सारंग आकोलकर और विनय पवार। ये वो दो लोग थे जिन्होंने दाभोलकर को मारा था। ठीक है, केस आगे बढ़ता है दोस्तों। 2018 में सीबीआई ने और अरेस्ट किया हिंदुत्व एक्टिविस्ट सचिन प्रकाश राव आंदुरे को और शरद कालस्कर को। अब यहां पे पहले बोला था सीबीआई ने कि विनय पवार और सारंग आकोलकर को मारा है, और 2018 में सीबीआई बोल रही थी नहीं, सचिन प्रकाश राव आंदुरे और शरद कालस्कर ने इनको मारा, यानी कि सीबीआई ने अपने अर्लियर क्लेम को कॉन्ट्राडिक्ट किया। तो आप देख सकते हैं ना कि यहां पे स्टेटमेंट जो है ये लगातार बदले जा रहे हैं। 2019 में सीबीआई ने अरेस्ट किया मुंबई बेस्ड सनातन संस्था लॉयर संजीव पुनालेकर और चार और लोगों को अरेस्ट किया, विक्रम भावे को भी अरेस्ट किया। ठीक है, अब देखिए यहां पे टोटल पांच लोग के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की गई। सीबीआई अभी अगर बात करें तो 2019 में सीबीआई ने पांच लोगों के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की, जिसमें संजीव पुनालेकर अभी बेल पे बाहर है और बाकी चार लोग अभी जेल में हैं। अब दोस्तों सीबीआई ने जिनको अरेस्ट किया 2017 में जो गौरी लंकेश मर्डर केस था ना, जो जर्नलिस्ट थी इनको भी मार दिया था, इनसे भी इनके लिंक है। तो सीबीआई ने सबकी धर पकड़ करनी शुरू की है और जैसे जैसे केस आगे बढ़ा परतें जो है वो खुलती गई। फिलहाल इनके जो फैमिली मेंबर्स है, स्पेशली इनकी बेटी मुक्ता दाभोलकर, वो लगी हुई हैं और ये बता रही हैं कि हमको जब तक इंसाफ नहीं मिलेगा तब तक हम हटेंगे नहीं। वैसे आपको बता दूं कि ये कोर्ट ने भी बोला है, यहां पे जो जज थे धर्माधिकारी और एच आई चागला, उन्होंने भी बोला है कि जस्टिस जल्दी से जल्दी हो, जितनी जल्दी हो सके यहां पे इंसाफ मिलना चाहिए, इसीलिए केस सीबीआई को दे दिया गया। लेकिन अभी तक दोस्तों काफी सात साल हो गए और अभी तक जस्टिस का अता पता नहीं है। अब आगे देखेंगे दोस्तों क्या होगा। जो चार्जशीटेड है, जिनके खिलाफ मुकदमा दायर किया गया है, उसके खिलाफ मतलब उनके खिलाफ उनका केस कैसे आगे बढ़ता है वो तो अभी हमको देखना पड़ेगा। फिलहाल ये अगस्त की घटना है और मीडिया आउटलेट्स ने कवर किया, तो मैंने सोचा ये आपको बता दूं। अब दोस्तों यहां पे हम थ्योरी की बात करते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट है, वेपन थ्योरी। सीबीआई ने ये किया कैसे? देखो, यहां पे 2017 में गौरी लंकेश का मर्डर हुआ, 2013 में दाभोलकर का मर्डर हुआ, फिर 2015 में मर्डर्स हुए, तो इनका कनेक्शन जो है वो देखा जा रहा है। अब जिसको अरेस्ट किया लॉयर पुनालेकर, जो कि बेल पे बाहर है, उसने कालस्कर को यह बोला कि देखो ये जो पिस्टल यूज की गई है ना, इसको फेंक दो, इसको कहीं ऐसी जगह फेंको दोबारा मिले ही नहीं, ये सीबीआई का कहना है। तो ये इंस्ट्रक्शन कालस्कर को दिए और कालस्कर ने इस पिस्टल को डिसमेंटल करके थाने के पास एक पुल है, एक ब्रिज है, वहां पे एक क्रीक में फेंक दिया। जो खाड़ी होती है ना अरेबियन सी के पास एक खाड़ी, वहां पे फेंक दिया। ठीक है, मुंबई जो है वो अरेबियन सी के ही तो किनारे है ना, समुद्र के किनारे है, तो वहां पे फेंक दिया। और हुआ क्या, सीबीआई ने इस पिस्टल को रिकवर कर लिया, सीबीआई ने इस पिस्टल को निकाल लिया। यहां पे कालस्कर ने फेंका पिस्टल और सीबीआई ने बाद में इस पिस्टल को ही रिकवर कर लिया, निकाल लिया क्रीक से, और उसके बाद इस पिस्टल को जांच के लिए बेच दिया। क्या अब इस पिस्टल का रोल बहुत अहम है, पता चल जाता ना कि भैया जो बुलेट्स मिली है क्या वाकई में इससे मैच हो रही है कि नहीं, क्योंकि पुलिस ने तो ये बताया था जो बुलेट्स मिली है दाभोलकर के वो तो मैच हो रही है। तो ऐसा है कि इसको फॉरेंसिक के लिए भेजा गया, अब इसका रिजल्ट क्या है वो किसी को पता नहीं। Outcomes of these examinations are unknown. आगे क्या होगा दोस्तों देखना है, लेकिन अभी सात साल हो गए हैं। हम यही चाहेंगे कि भैया जो भी इसमें शामिल है उनको सख्त से सख्त सजा हो। I hope ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग।